चैनल GYAN LO। आज हम बात कर रहे हैं Alloy और Amalgam के बारे में कि alloys क्या होते हैं, alloys और एमलगम्स क्या होते हैं। सबसे पहले देखते हैं Alloy. Alloy एक बहुत अच्छा मेथड होता है जो कि मेटल की प्रॉपर्टी को इम्प्रूव कर देता है। तो जब मेटल मेटल आपस में मिलते हैं या मेटल नॉन मेटल आपस में मिलते हैं, उसे हम जो फॉर्मेशन बनती है वो Alloy की होती है। तो Alloy की बात करें तो अगर Alloy में अगर हम आयरन की बात करें, आयरन यानी कि लोहा, इसका ज़्यादातर यूज़ किया जाता है। लेकिन अगर आयरन प्योर फॉर्म में है, प्योर फॉर्म का आयरन जो होता है उसे हम मटेरियल्स नहीं बना सकते, क्योंकि जो प्योर फॉर्म का आयरन होता है वो सॉफ्ट होता है और वो स्ट्रेच हो जाता है ईज़िली अगर उसे हॉट करते हैं, यानी उसे गर्म करते हैं तो ईज़िली स्ट्रेच हो जाता है और वो सॉफ्ट होता है। लेकिन अगर हम आयरन में, यानी कि आयरन में मिक्स कर दें कार्बन को, कार्बन की जो परसेंटेज लेनी है zero point zero five percent carbon अगर आयरन में डाल दें तो जो आयरन है वो हार्ड हो जाएगा और साथ ही साथ स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। तो ये जो है जिससे आयरन हार्ड हो जाता है, सॉफ्ट आयरन को हम यूज़ नहीं कर सकते आ, किसी भी मटेरियल को बनाने के लिए क्योंकि सॉफ्ट होता है। लेकिन अगर उसमें zero point zero five percent carbon डाल देते हैं तो वो हार्ड और स्ट्रॉन्ग हो जाता है। और ये न्यू फॉर्म होती है आयरन की, और इससे जो आयरन बनता है उसे हम स्टील बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्टील। आयरन की नई फॉर्म जिसे स्टील बोलते हैं। जो स्ट्रेंथ होती है इसकी या किसी भी जो स्टील की, वो डिपेंड करती है कि कितने परसेंटेज ऑफ कार्बन हमने आयरन में डाला है। कि स्टील की स्ट्रेंथ अलग अलग होती है, जो भी हम स्टील यहाँ से फॉर्मेशन करते हैं इसकी स्ट्रेंथ अलग अलग होती है, और ये जो स्ट्रेंथ होती है ये डिपेंड करती है कि कितने परसेंटेज ऑफ कार्बन जो है वो आयरन में ऐड किया गया है। अब जो Alloy है वो क्या होता है? Alloy जो होते हैं एक होमोजीनियस मिक्सचर होते हैं। क्या होते हैं? मिक्सचर्स होते हैं, एक होमोजीनियस मिक्सचर्स। अब इसमें आ, जब Alloy होते हैं ये स्ट्रॉन्ग होते हैं, होमोजीनियस मिक्सचर्स होते हैं किस चीज़ के? दो या दो से ज़्यादा, टू और मोर मेटल्स के मिक्सचर होते हैं, या फिर मेटल के साथ नॉन मेटल हो, इन सब के मिक्सचर होते हैं ये। अब जो आयरन है उसे हम मिक्स करते हैं किसी दूसरे मेटल के साथ। आयरन को हम ज़रूरी नहीं है कि हम इसे कार्बन के साथ ही मिक्स कर सकते हैं, आयरन में हम दूसरे मटेरियल्स भी डाल सकते हैं, जैसे कि निकिल, जैसे कि क्रोमियम, कुछ भी डाल सकते हैं। उससे क्या होता है कि अगर निकिल और क्रोमियम मेटल्स डालते हैं पर्टिकुलर परसेंटेज में, तो ये जो होती है हमारे पास यहाँ से स्टेनलेस स्टील बनती है। स्टेनलेस स्टील यहाँ से फॉर्मेशन होती है। ये जो स्टेनलेस स्टील होती, स्टील होती है स्ट्रॉन्ग होती है, हार्ड होती है और इस पर कोरोजन भी नहीं लगता। और आयरन को हम किसी आ, अगर आयरन को आ, किसी भी मेटल के साथ डाल दिया जाए तो उसकी जो प्रॉपर्टी है वो चेंज हो जाएगी। जो प्रॉपर्टीज़ हो जाती हैं ना वो चेंज हो जाती हैं। अगर हम आयरन को छोड़कर किसी दूसरे मटेरियल पे जाएं, मीन्स टू से कि अगर हम जाएं ब्रास पे, ब्रास इसमें क्या होता है, ब्रास भी दो मेटल का मिक्सचर होता है। इसे जो ब्रास को प्रिपेयर किया जाता है, ये ब्रास भी एक Alloy होता है जिसमें जो कॉपर होता है यानी कि सी you, copper और जिंक को ऐड किया जाता है जिससे ब्रास बनता है। तो ये जो होता है अलग-अलग मेटल्स के कम्बिनेशन से Alloy बनते हैं और उनकी फॉर्मेशन बनती है, जिसे और अलग-अलग परसेंटेज डालने से उनकी प्रॉपर्टीज़ भी चेंज हो जाती हैं। अब हम देखते हैं कि ऑब्जेक्टिव क्या होता है Alloy का, यानी कि Alloy बनाते हैं उनका ऑब्जेक्टिव क्या होता है। देखिए हम बात कर रहे हैं ऑब्जेक्टिव की, तो ऑब्जेक्टिव क्या है Alloy बनाने की, यानी कि हमें Alloy बनाने की ज़रूरत ही क्यों पड़ती है। देखिए सबसे पहला पॉइंट है Alloy बनाने के लिए हम क्या चाहते हैं कि हमारे मेटल पे कोरोजन ना लगे, ठीक है, क्योंकि वो ख़राब ना हो, जिसकी वजह से हम क्या करते हैं उसके रेजिस्टेंस को इंक्रीज़ कर देते हैं, मेटल के रेजिस्टेंस को इंक्रीज़ कर देते हैं ताकि उसमें कोरोजन ना लगे। ये तो इसका फर्स्ट पॉइंट है। इस फर्स्ट ऑब्जेक्टिव तो ये है कि हमारा मेटल ख़राब नहीं होना चाहिए। इसका जो एग्जाम्पल है वो है स्टेनलेस स्टील। स्टेनलेस स्टील। अब देखिए स्टेनलेस स्टील जो होती है उस पर कोरोजन नहीं लगता, लेकिन वो बनी आयरन से ही होती है और क्या नाम है, ज़्यादा रेजिस्टेंट होती है आयरन के कंपैरिजन में। तो ये इसका फर्स्ट पॉइंट है। सेकंड पॉइंट है कि मॉडिफाई करना केमिकल रिएक्टिविटी को। जो हमारे पास केमिकल रिएक्टिविटी होती है इसे मॉडिफाई करना। केमिकल रिएक्टिविटी जैसे कि सोडियम, केमिकल रिएक्टिविटी जो सोडियम की होती है वो डिक्रीज़ हो जाती है अगर हम उसमें मरकरी डाल देते हैं, यानी कि सोडियम में अगर हम मरकरी डाल देते हैं, एच जी मरकरी डाल देते हैं, तो इससे क्या होता है कि वो एक Alloy की फॉर्मेशन, Alloy बन जाता है। और इससे क्या होता है कि इसकी सोडियम की जो रिएक्टिविटी होती है वो कम हो जाती है। और जब कोई भी मेटल मरकरी से आ, मिलता है उसे amalgam बोलते हैं। ये हम अब अभी इसी टॉपिक में नेक्स्ट टाइम करेंगे ना, इसी टॉपिक में आगे फर्दर करेंगे। थर्ड पॉइंट है हमारे पास हार्डनेस को इंक्रीज़ करने के लिए हम Alloy बनाते हैं, हार्डनेस को इंक्रीज़ करने के लिए। जैसे कि स्टील है, अगर प्योर आयरन की बात करें वो सॉफ्ट होता है, हार्ड नहीं होता, स्ट्रेच हो जाता है ईजिली, इसे हम हार्ड मटेरियल नहीं बना सकते, इसलिए हम उसमें कुछ और मेटल्स डालते हैं ताकि वो हार्ड हो जाए। अब स्टील जो है वो कम्बिनेशन, अगर हम स्टील की बात कर रहे हैं, स्टील स्टील किसका कम्बिनेशन होता है? आयरन का और कार्बन का। तो इससे क्या होता है कि आयरन हार्ड हो जाता है। नेक्स्ट फोर्थ पॉइंट है टेंसाइल स्ट्रेंथ को इंक्रीज़ करने के लिए, मेटल की टेंसाइल स्ट्रेंथ को इंक्रीज़ करने के लिए हम alloys बनाते हैं। जैसे कि मैग्नेलियम है, मैग्नेलियम Alloy, ये अगर मैग्नीशियम और एल्यूमिनियम को एक पर्टिकुलर परसेंटेज में मिक्स कर दिया जाए तब हमारे पास मैग्नेलियम प्रोड्यूस होता है। तो ये क्या होता है कि इससे जो ग्रेटर टेंसाइल स्ट्रेंथ हो जाती है, यानी मैग्नीशियम और एल्यूमिनियम के कंपैरिजन में मैग्नेलियम की ज़्यादा टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है। फोर फिफ्थ पॉइंट जो है हमारे पास गुड कास्टिंग के लिए, गुड कास्टिंग के लिए इसमें क्या है कि जो मेटल्स जो Alloy होते हैं, अगर लेड, टिन, मरकरी, इन सबको क्या नाम है मिक्स करके particular metals type of metals बनाए जाते हैं, तो इससे हमारे पास अच्छी कास्टिंग होती है। और नेक्स्ट है, ये फिफ्थ पॉइंट है। सिक्स्थ पॉइंट है to lower the melting point, lower the melting point. ये क्या होता है कि जो सोल्डर होता है वो Alloy होता है, सोल्डर जो जिसे आप सोल्डरिंग करते हो, इलेक्ट्रॉनिक्स में सोल्डरिंग की जाती है इक्विपमेंट्स को पीसीबी पे जोड़ने के लिए, वो जो सोल्डर होता है वो Alloy होता है लेड का, उसमें लेड यानी कि पीबी, लेड डाला जाता है और टिन डाला जाता है एसएन।
फिफ्टी परसेंट लेड अगर और fifty percent fifty percent tin को अगर मिला दिया जाए तो सोल्डर बनता है और जिसका मेल्टिंग पॉइंट लो होता है, यानी कि जो electric wire, welding electric wire के फॉर्म में इसके, इसका यूज़ किया जाता है। तो ये है इसका ऑब्जेक्टिव Alloy बनाने का। तो ये होते हैं हमारे alloys. अब हम चलते हैं amalgam पे कि एमलगम्स क्या होते हैं। अब मैंने इसमें एक आपको फर्दर ऑलरेडी बता दिया है कि amalgam क्या होते हैं, एक एग्जांपल दिया था। तो amalgam की बात कर रहे हैं। Amalgam क्या होता है? होमोजीनियस मिक्सचर होता है। किस चीज़ का? होमोजीनियस मिक्सचर, याद है ना, होमोजीनियस मिक्सचर होता है मेटल का प्लस मरकरी का, यानी कि मरकरी होना ज़रूरी है, इम्पोर्टेंट है मेटल में। जिस मेटल में मरकरी होती है उसको मिला के जो Alloy बनता है उसे amalgam बोलते हैं। जैसे कि सोडियम amalgam, amalgam अगर सोडियम में हम मरकरी एच जी मरकरी मिला दें तो ये सोडियम amalgam होगा। तो ये जो फॉर्मेशन होती है उसे amalgam यानी मरकरी के साथ कम्बिनेशन होना चाहिए। इस तरह से हम जिंक को, टिन को, गोल्ड को, सबको मरकरी के साथ मिला सकते हैं। ये जिंक amalgam हो जाएगा, ये पीबी यानी टिन amalgam हो जाएगा। तो ये जो होते हैं ये एमलगम्स होते हैं। अब देखिए इसका एग्जाम्पल बताती हूँ। अलग अलग एमलगम्स होते हैं जो डिपेंड करते हैं उनके यूजेस अलग, उनके यूजेस भी amalgam के अलग अलग होते हैं। अगर हम बात करें सोडियम amalgam की, सोडियम amalgam, सोडियम amalgam किस लिए यूज़ होता है? ये सोडियम की केमिकल रिएक्टिविटी को डिक्रीज़ कर देता है और केमिकल रिएक्टिविटी को डिक्रीज़ करेगा और एक रिड्यूसिंग, एक अच्छे रिड्यूसिंग एजेंट की तरह वर्क कर, करता है, रिड्यूसिंग एजेंट की तरह वर्क करता है। तो ये सोडियम amalgam होता है। नेक्स्ट है tin amalgam. Tin amalgam, tin amalgam जो होता है टिन और मरकरी के कॉम्बिनेशन से बनता है। इसका यूज़ सिल्वरिंग चीप मिरर्स के लिए किया जाता है। तो अलग अलग किसके लिए? सिल्वरिंग चीप मिरर्स के लिए। तो ये अलग अलग फॉर्म में इनका यूज़ किया जाता है। तो ये होते हैं हमारे amalgam. तो Alloy क्या होते हैं, अगर आपको इसमें कंफ्यूजन है तो देखिए जो Alloy होते हैं, Alloy कम्बिनेशन होता है, Alloy कॉम्बिनेशन होता है मेटल प्लस मेटल का या फिर मेटल प्लस नॉन मेटल का। और जो ये होते हैं हमारे Alloy. और Amalgam क्या होता है? मेटल प्लस मरकरी का कॉम्बिनेशन होता है। ये इनमें डिफरेंस होता है। तो ये होते हैं हमारे alloys, उनके alloys और amalgam और उनके बीच में उनका ऑब्जेक्टिव क्या है, तो इस तरह से हम इसे समझ सकते हैं। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, और ज़्यादा अपडेटिंग वीडियो के लिए आप हमारे चैनल GYAN LO पर हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.